हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल Cook Veg Food में स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए छेना malai ladoo, जिसको घर में बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में भी बहुत ही tasty लगते हैं। आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट लड्डू बन करके हमारे तैयार हुए हैं। आपका भी जब दिल करे कुछ मीठा खाने का तो आप भी इस तरह से घर में लड्डू बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं छेना malai ladoo. सबसे पहले एक पैन में हमने एक लीटर फुल क्रीम दूध ले लिया है। अभी हमने गैस के फ्लेम को ऑन नहीं किया है। गैस को ऑन कर लेंगे और इसको एक बॉयल आने तक हम अच्छे से उबाल लेंगे। बीच-बीच में इस तरह से चला लेंगे। तब तक हम एक कढ़ाई में लेंगे 300 ग्राम के करीब दूध और इसको भी हमें अच्छे से पका लेना है जब तक कि एक चौथाई हिस्सा ना बचे दूध का। कंटिन्यू इस तरह से हम चला लेंगे और पका लेंगे अच्छे से। तब तक हम देखेंगे हमारा दूध भी अच्छे से बॉईल हो गया है और बॉईल आने पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और एक से दो मिनट इसको रेस्ट करने देंगे। इसके बाद ही इसका हम छेना बनाएंगे। एक बाउल में हम ले लेंगे तीन से चार चम्मच विनेगर और उतना ही पानी डाल करके थोड़ा-थोड़ा डाल करके इसमें हम इसका छेना बना लेंगे। दूध को हम अच्छे से फाड़ लेंगे। आप चाहें तो नींबू के रस से भी इसको फाड़ सकते हैं। और ये देखिए दूध अच्छे से फटने लग गया है। थोड़ा-थोड़ा करके ही इसमें हम विनेगर ऐड करेंगे, एक बार में नहीं डालेंगे। और ये देखिए दूध अच्छे से फट गया है, छेना हमारा तैयार हो गया है। अब इसको हम पानी से अलग कर लेंगे। तो इस तरह से कॉटन के कपड़े पर डाल करके इसको हम छान लेंगे। और जो ये पानी है इसको हम फेंकेंगे नहीं, जब सब्जी बनाएंगे तो ग्रेवी में यूज़ कर लेंगे। अब छेने को हमें धो लेना है। तो यहाँ पर हमने नॉर्मल पानी का यूज़ किया है और चम्मच से इस तरह से चला करके इसको हम तीन से चार बार धो लेंगे, जिससे कि इसमें जो विनेगर डाला है उसका खट्टापन अच्छे से निकल भी जाएगा और छेना भी हमारा सॉफ्ट हो जाएगा। इस तरह से इसको हमें अच्छे से धो करके निचोड़ लेना है। इसको अच्छे से दबा दबा करके हम दो मिनट के अंदर ही पानी निकाल देंगे इस तरह से। और इसको एक प्लेट में हम निकाल लेंगे और एक मैसर से इस तरह से मैश कर लेंगे, जिससे कि इसमें जो लम्स वगैरह होंगे वो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और इसके जो लड्डू बनेंगे एकदम सॉफ्ट बनेंगे। ये देखिए अच्छे से हमने मैश कर लिया है। अब देखेंगे दूध को, जो हम दूध पका रहे थे तीन सौ ग्राम, वो पक करके चौथाई हिस्सा बचा है उसका। अब इसमें हम मिला देंगे चीनी। तो यहाँ पर हमने तीन चम्मच चीनी मिला दी है। इसको मिक्स कर लेंगे जिससे चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए। इसको कंटिन्यू एक मिनट इस तरह चला करके हम मिला देंगे छेने को और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। और इसको हमें दो से तीन मिनट पका लेना है दूध के साथ इस तरह से, जिससे कि दूध और छेना अच्छे से पक करके तैयार हो जाए।
इसमें फ्लेवर के लिए मिलाएँगे हम इलायची पाउडर। तो दो तीन इलायची को इस तरह से हमने पीस लिया है और इसमें मिला दिया है। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे दूध अच्छे से सोख हो गया है और छेना हमारा ड्राई होने लगा है। कंटिन्यू इस तरह से हम इसको पका लेंगे। इसको पकाने में तीन से चार मिनट लगेंगे और अब इसको हमें ठंडा होने देना है। और ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं कितना ड्राई हो गया है ये। अब इसके हमें लड्डू बना लेना है। ये देखिए नींबू के साइज़ के हम लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे और बहुत ही सॉफ्ट लड्डू बन करके हमारे तैयार हुए हैं। इसी तरह से हम बाकी लड्डू भी बना करके तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान है ये बनाना और बहुत ही आसानी से बन करके तैयार हो जाते हैं घर में। और ये देखिए सारे लड्डुओं को बना करके हमने तैयार कर लिया है। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही tasty लड्डू बन करके हमारे तैयार हुए हैं, एकदम बाज़ार के जैसे। अब आपको दिखाएँगे कितने सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए कितने सॉफ्ट लड्डू बन करके हमारे तैयार हैं, मुँह में घुलने वाले। बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू बने हैं। आप भी इस तरह से लड्डू बना करके तैयार कर सकते हैं जब भी आपका मीठा खाने का दिल करे। आपको हमारी recipe कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए thank you.